मुडु रंगु लजेंडा बट्टी सिंगा मोले खदले नाडू उक्करो खोंगे सूसुरीडू मनरा हुल्गांदी निगदी सीयरिये मुनगाडू मानेकराव ठाकरे जी, रेवन्त रेट्डी जी, बट्टी मलू जी, मदु याक्षी गोर्ड जी उत्तम रेड्डी जी, स्रीधर बाबू जी, विजे रमन्ना जी, राज श्ठाकुर जी कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब कारे करता, भाईयों और बहनों, ठेलंगाना के युवाओं, फ्रेस के हमारे मित्रों आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार अनलू, तमलू, अकलू, चलेलू, तेलंगाना युवत अंदर की, मीडिया मित्रों की, अंदर की नमस्कारों, अंदर की स्वागत अंबल्क्तुनानू कुझे तेलंगाना आकर बहुत खुशी होती है क्योंकि मेरा तेलंगाना से जो रिष्टा है, वो राजनेतिक रिष्टा नहीं है मोहबत का और परिवारिक रिष्टा है और ये ये रिष्टा मेरे से पहले आपका रिष्टा राजीव जी के साथ था, इंदरा जी के साथ था और नहरु जी के साथ था मुझे याद है जब कॉंग्रेस पार्टी ने तिलंगाना की जनता के साथ तिलंगाना का वाइदा किया था 2004 में कॉंग्रेस पार्टी ने तिलंगाना के लोगों से कहा था कि हम तिलंगाना बनाने के बारे में सूच रहे हैं रुण्ड वेल नालुगों लो तिलंगाना एरपार्टु चेसे आलोचन जेस्तुन जेपी कॉंग्रेस पार्टी प्रकटन जेसिंदी और फिर सोन्या गांधी जी ने तिलंगाना का निन्ने लिया मैंने आपसे कहा कि रिष्टा राजनेतिक नहीं है रिष्टा मोहबद का है परिवारिक है जब सोन्या जी ने तेलंगाना की बात की थी उन्हें मालुम था कि कॉंग्रेस पार्टी को राजनेतिक नुक्सान हो सकता है मगर तब भी उन्होंने तेलंगाना की गरीब जन्ता के लिए किसानों के लिए मज़्दूरों के लिए ये निर्णे लिया मगर सक्चाई है कि दस साल बाद जो सोन्या जी का सपना था आपका सपना था उस सपने को आपके चीफ मिनिस्टर ने पूरा नहीं होने दिया और आज चुनाओं से पहले लडाई दोराला तेलंगाना और प्रजाला तेलंगाना के बीच में है एक तरफ आपके चीफ मिनिस्टर और उनका परिवार उनका परिवार सरकार के सबसे जरूरी डिपार्टमेंट्स कंट्रोल करता है आएन कुटुम्ब सबिलू प्रभुत्वन लोन मुख्यमाईन शाकलनी डिपार्टमेंट्स कंट्रोल जेस नई वर आदीनलो बेटकु नई चाहे वो जमीन हो, रेत हो, शराप हो, चीफ मिनिस्टर का परिवार इन चीजों को तेलेंगाना में कंट्रोल करता है और वो काम चीफ मिनिस्टर जैसे नहीं, राजा जैसे करते हैं कलेश्वरम के बारे में आपको मालूम हो, कालेश्वरम प्रोजेक्ट को नची मिक्तल सु, प्राइस एक्सेलेशन करने के बाद एक लाख करोड रुप्र का निया बजेट बनाया आपकी जमीन डुबादी आपसे जमीन चीन ली मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, इस प्रोजेक्ट से आपको क्या फाइदा मिला? कालेश्वरम प्रोजेक्ट निंची मी के लावन जरीगिन दा क्या यहां के लोगों को पानी मिला? क्या यहां के लोगों को फाइदा मिला? सिर्फ चीफ मिनिस्टर के बड़े-बड़े कॉंट्राक्टरन मित्रों को फाइदा मिला दर नी पोटल से यहां किसी को फायदा हुआ धरनी पोटल दुआरा भाव आपकी जमीण आपसे छीन ली कम्प्यूटराइजेशन का बहाना था लक्ष आपकी जमीन चीनने का था रेकोर्ड्स को टैमपर करके बदल बदल के तेलेंगाना के गरीब लोगों से जमीन चीनने बूमुलर रेकोर्ड लनी मार्ची ठेलंगाना निरुपेद जनव बूमुलू लाकुन अड़ू मुख्यमंत्री टू बीएच के एक स्कीम था मैं आपसे पूछना चाहता हूं कितने लोगों को घर मिले किसानों से करजा माफी की बात की थी एक लाक करोर रुपे आपको देने की बात की थी कितना करजा माफ किया सिर्फ बड़े बड़े लैंडलोर्ड्स को राइता बंदू का फाइदा मिला आज मैं यहां सिंगरेनी माइन्स के वरकर से बात किया हूं यहां की जो सिंगरेनी के माइन्स हैं उनको हम प्राइवेटाइज नहीं होने देंगे पहले भी अदानी जी को बेचने की कोश्चिश हुई थी हमने रुकवाया हम खड़े हो गए और यहां के जो वरकर्स हैं उनकी रक्षा कॉंग्रेस पार्टी करेगी मगर यह मामला सिरफ तेलंगाना का नहीं है पूरे देश में अदानी जी की मदद की जा रही है सरकारी कोल कमपनीज और प्राइवेट कोल कमपनीज को अलग अलग दाम में कोईला बेचने का मौका मिलता है जहां भी देखो प्राइवेटाइजेशन करा जाता है हम इसके खिलाफ है जो हमारे वर्कर्स हैं जो हमारे किसान है उनकी रक्षा होनी चाहिए उनका प्रोटेक्शन होना चाहिए मैंने आपसे कहा कि रिष्टा परिवारिक है मोहबत का रिष्टा है केसी रजी ने आपसे जूट कहे दलितों आदिवासियों से उनको देंगे नहीं दिया मोधी जी 15 लाग रुपे बैंक अकाउंट में डालने का वाइदा कर गए नहीं किया इसलिए जब कॉंग्रेस पार्टी कुछ कहती है तो हम करके दिखाते हैं हम आपसे जूट नहीं बोलने आये हैं और सबूत चाहते हैं आप तो करनातक जाईए चतिसगर जाईए राजस्तान जाईए करनातक में चुनाओं से पहले हमने वाइदे किये महिलाओं से किसानों से हमने वाइदे किये करनातक में आप किसी से भी पूछ लीजिए क्या करनातक की महिलाओं बस में मुफ्त में जाती हैं हा या ना एक आवाज से करनातक आख को जवाब देगा करनातक की महिलाओं फ्री में बस में गूमती हैं उनके बैंक अकाउंट में हर महिने पैसे आता है बिजली का दाम कम हुआ गैस सिलिंडर का दाम कम हुआ किसानों के बैंक अकाउंट में पैसा गया यह सब हमने करनातक में किया अब हम यहां तेलंगाना में यही काम करने जा रहे हैं अब सुन लीजिए महलक्ष्मी स्कीम मेंगाई की चोट महिलाओं को लगती है हजार रुपए सिलिंडर की चोट महिलाओं को लगती है आप पुरे प्रदेश को आगे बढ़ाते हो पुरे प्रदेश को आप अपने कंधे बे ले चलते हो मत्तव रास्तान नी थमा भुजाल में नर्पी चेदी महिललं यह पिने मनजे सुनारू इसलिए हर महिने तेलंगाना की महिलाओं के बैंक अकाउंट में कॉंग्रेस पार्टी 2,500 रुपए डालेगी अंधुकोस में महिलल बैंक अकाउंट लो प्रतिन नेला रेंडुवेल रुपायल कॉंग्रेस प्रभुत्तों चेए बोत नदी गैस सिलिंडर 500 रुपए का कर देंगे गैस सिलिंडर तरत अग्यची आईवंदल रुपए लगी वो बोत नमूँग्रेस प्रतिन नेला की महिलाओं कोने कोने में बस में फ्री के ले जाएंगी तेलंगानलो रास्ट व्यापतंगा महिला लगी आटी सी बसलो प्रयानव उचितंगा फ्री गाजरगा बोत नदी राइतु भरोसा स्कीम 15,000 रुपए परेकर किसानों को 12,000 रुपए परेकर मज़दूरों को राइतु भरोसा पतकं किन्दा प्रती राइतु की प्रती एकरा की संबस्तान की 15,000 रुपए लिवब बोत नमू बूमिलेनी राइतु कूलल की संबस्तान की 15,000 रुपए लिवब बोत नमू ग्रह जोती 200 युनिट बिजली मुफ्त में ग्रिय जोती ने पतकं किन्दा मी अंदर की रोंडू अंदल वित्यूत उनिट लू उचितंगा इवा बोत नमू और युवा विकासम 5 लाख रुपए असिस्टन्स युवाओं को कॉलेज के लिए कोचिंग के लिए युवा विकासम किन्दा प्रती युवा कुन की युवत की आईदू लक्षल रुपए लो आर्दिक सायं जे बोत नमू और चे उत्या चार हजार रुपए महीने के सीनियर सिटिजन्स को चे युवत किन्दा पेंशन पेंची नालगु वेल रुपए लिवा बोत नजे अपने मना जेस्तना नू यह हमारी गैरंटी है इदी नेन उस्तुन गैरंटी रुमी कंजे अपने मना जेस्तना नू चुनाओं के बाद पहली कैबिनेट मीटिंग में यह हमारी गैरंटी को हम कानून बना देंगे मैं आपको बता रहा हूं दो दिन नहीं लगेंगे पहले दिन हो जाएगा करनाटक में भी हमने कहा था वहाँ पे विपक्ष ने कहा यह काम किया नहीं जा सकता एक दिन के अंदर हमने कर दिया आपके चीफ मिनिस्कर कहते हैं इन स्कीम्स के लिए पैसा नहीं है केसी आर जी आपकी सरकार नहीं होगी जनता की सरकार होगी जो आपके जेब में आज जा रहा है वो निकाल कर हम जनता को देने वाले है एक दिन में काम शुरू हो जाएगा आपसे मैं दो और चीज़े कहना चाहता हूँ पहली बात बी आरेस बीजेपी और एम आएम एक दूसरे की मदद करते हैं आयर अज भी आरेस, बीजेपी, एम एम, मूळलू खुटा कलसी हम भ भी ने सीन्न रहना बी जेपी को वोट देना मैं को भय देना इसका मतलब है कि बी आरेस को मदद करना मेरे उपर 24 केस है मेरी लोग सवाब की मेंबर्शिप रद कर दी मेरा घर चीन लिया ना इंटिनी प्रभुत्त्व इंटिनी गवर्मेंट वापस दीश्कुन अधी क्यों? क्योंकि मैं BJP के सामने खड़ा रहता हूं एंदु कंटे BJP में यदुरड़ी फोर आर्थुनानू अब देखिए आपके चीफ मिनिस्टर पे ना CBI की इंक्वाइरी ना ED के इंक्वाइरी ना Income Tax Department की इंक्वाइरी यहाँ पे आपसे लाकों करोड रुपे लिया गया है कलेश्वरम इरिगेशन प्रोजेक्ट में आपके जेब में से पैसा निकाला गया कोई CBI इंक्वाइरी नहीं कोई ED इंक्वाइरी नहीं यह CBI इंक्वाइर उंड़े दू यह ED इंक्वाइर उंड़े ने जे पनजेस्ट ना लोग सब लो पार्लमेंट लो बियारेस पार्टी बीजेपी की मद्दत को निलबट तुन दी चाहिए वो GST हो या किसान बिल हो GST मी दगानी राइतुल बिल्लू मी दगानी बियारेस पार्टी बीजेपी की मद्दत को निलबट दी यहां पे BRS को हराना है, दिल्ली में BJP को हराना है यहां पे अपना वोट जाया मत कीजिए BJP को, MIM को वोट नहीं देना है, Congress Party को देना है यहां पे Congress Party की आंधी आने वाली है इकड़ा Congress Party कूफान राब होतन दी, Congress Party वेव राब होतन दी और Congress Party के जो हमारे कारे करता है, वरकर है आपको इन लोगोंने 10 साल तंग किया Congress कारे करता लारा, पदेनलो पाटू वील्लू मिमलनी, इबबनी बेटिन रूँ आपको दबाया, मारा, कुचला, पीटा आप हमारे शेर हो, और आप भूलो मत कि आपकी सरकार आने वाली है ये तेलंगाना की जनता की सरकार होगी, मगर ये Congress Party के कारे करता की भी सरकार होगी और सरकार में आपको शामिल करके ये सरकार चलाएज़ागी जाएगी अब मैं आपसे आखरी बात कहना चाहता हूं जो शायद सबसे जरूरी बात कुछ दिन पहले मैंने पार्लमेंट में कास सेंसस पे भाषन दिया नेनू कोनी रोज लक्रिता हूं पार्लमेंट लो खुला कनन न गुरूंची क्यास्ट सेंसस गुरूंची माटलाटन जरीगिंदी नरेंद्र मोधी जी और आपके चीफ मिनिस्टर ओबीसी की बात करते हैं जहां भी जाते हैं ओबीसी की बात करते हैं प्रधान मंत्री यकड़ वोई ना प्रधान मंत्री ओबीसी ले गुरूंची माटलाटन तरू तो मैंने पार्लमेंट में एक सवाल पूछा मैंने प्रधान मंत्री से पूछा कि अगर आप OBC के इतनी मदद करते हो तो कास्ट सेंसस का जो डेटा है उसको आप पब्लिक क्यों नहीं बनाते मीरू ने नरेंदर मोधी ने पार्लमेंट लोड़ीगी ना मीरू OBC माट माटलार तरू कैस्ट सेंसस डेटा मीरू पब्लिक एंदू मिज़े रूँ अन माटलार दिना जो हमने जाती जन्गरना किया था जब हमारी सरकार थी दिल्ली में उसके आखड़े आप पब्लिक को क्यों नहीं बताते मैं आपको एक छोटा सा उधारन देता हूं हिंदुस्तान की सरकार को 90 अपसर चलाते हर मिनिस्ट्री में सेकरेटरी होता है दिल्ली में वो सरकार चलाता है आप मत सोचिए कि हिंदुस्तान की सरकार को मेंबर ओफ पारलिमेंट चलाते हैं हिंदुस्तान की सरकार को यह 90 अपसर चलाते बाजट में जो भी पैसा अलग-अलग मिनिस्ट्रियों में जाता है स्कीम्स में जाता है वो निडने ये 90 लोग लेते हैं बजट लो स्कीम्स लो बाज़त प्रभुत्यों का पैसे लो केटाएं चड़ाओं ये तुम्बाई मंदी अधिकार लो चेसता रू मन्रेगा में कितना पैसा जाएगा आदिवासियों को कितना पैसा मिलेगा मज़़ूरों को कितना मिलेगा कौन सी comparisons होंगी ये सारे के सारे निन्ने ये नबवे अपसर लेते हैं कि मन्रेगा किन्दा नी पाइसल वो आले कार्म कुलग नी पाइसल वो आले राईत्रो ले इस टीम की नी पाइसल वो आलेoten में यह इंधिकार ले निर्ने दिसकुटरू नरें पार्लमेंट में नरेंद्र पूछा मोधी जी ये नब्बे लोग हिंदुस्तान को चलाते हैं आप OBC की बात करते हो इन नब्बे लोगों में से OBC कितने है निनु पारलेमेंटला नरेंदर मोधी का नड़िगिना बारत देशानी नड़िपे तुमभई मंदी कार्या दर्शिलो OBC लें तमंदुजे अप आप कहते हो कि OBC को आप शक्ती देते हो तो आप मुझे बता दो इन नब्बे में से OBC कितने है और जो बजट है उसमें कितनी प्रतिशत पैसे का निर्णे OBC अपसर लिते है नेनु मोधी कार नड़िगिना मत्तों बारत देशों बजटु ये तुमभई मंदी अधिकार ल बात की मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया प्रदान मंत्री पार्लेमेंट लो गंट सेप माटाई इंडू का ना प्रशने की जवाबी बले दू बाईयों और बहनों हिंदुस्तान का बजट फॉर्टी फॉर लाक करोड का है अक्कचे लेलू अन्ना दमुलू बारत जाता है कैसे जाता है वो निरने ये 90 लोग लेते हैं ये 44 लक्षल कोटर रूपायलू यकड़िक मोळे ये तोंबाई मंदी अधिकारलू डिसाइट येस तरू बाईयों और मैनों 90 में से सिरफ तीन अपसर ओबिसी वर्क के हैं ये तोंबाई मंदी लो बारत देश नड़ पिच्छे ये तोंबाई मंदी लो मुगुरे मुगुरू ओबी इसलों न विश्वन येनिमिक मार्वी छोटे-छोटे डिपार्टमेंट्स में अधि गुडा चिन्न चिन्न डिपार्टमेंट्स लो कोने में बैठे हुँए वो वाला कि यक्कडु गुडा मुख्यमायन प क्या हिंदुस्तान में OBC के अबादी सिर्फ पांच परसंट है बारत देश्वन लो OBC जनल संक्या आईदु परसंट है आपके जो चीफ मिनिस्टर है कासेंस घरवाने से क्यों डड़ते हैं मी मुख्यमंत्री खूला कांवर चेड़ान की क्या सेंसे से चेड़ान की यंद्डु पाई पढ़तों डूरू मैं आपको बताता हूं क्यों घबराते हैं क्यों ग prochain जानते हैं कि ज़िस दिन काश सेंसर निकलाया, उस दिन दूद का दूद पाणी का पानी हो जाएगा येपड़ेई ते काश सेंस लईते दो लौटेश कश टंगा, ये कुलान की येंतसं क्यों सुन्दो तेली पोत अजे पी, कैस यार लौटेश सेंसर चेडन ले दो तेलेंगाना के लोगों को बात समझ आजाएगी कि तेलेंगाना के बजट को कौन कंट्रोल करता है, पैसा कौन इस्तिमाल करता है, पैसा कहां जाता है और कहां आता है इसलिए आपके चीफ मिनिस्टर यहां और नर्यंद्र मोधी वहां कास सेंसस नहीं करवाना चाते अंद कोस में इकड़ मी मुख्य मंत्री अकड़ नर्यंद्र मोधी कास सेंसस चेयडन ले दू और मैं आपको बता रहा हूँ जैसे हमारी यहां सरकार आएगी तलंगाना में कास सेंसस का यहां काम शुरू हो जाएगा तलंगाना लो कॉंग्रेस प्रभुतों रागा ने कैस्ट सेंसस पनी मुदल बेड़तमू और जो तलंगाना का सच्चा सपना है उस पर काम शुरू हो जाएगा तलंगाना निजमाईना प्रगती में मुदल बेड़तमू और यही काम हम इंदुस्तान में भी करेंगे डेली लो प्रभुतों रागा ने इदे पनी अकड़ुड़ मुदल बेड़तमू चुनाव का समय है मैं अब यहां काफी घूमा हूँ मैं आपको बता सकता हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी के लेहर आ रही है ने निकड़ तलंगाना लो चाला तिरिगूनना स्पश्टंगा जबतुनना तलंगाना लो कॉंग्रेस तूफानू जैसे सुनामी आती है वैसे कॉंग्रेस पार्टी की सुनामी आने वाली और ये कॉंग्रेस पार्टी की तुफान है ये कॉंग्रेस पार्टी की का कार्य करता ला रहा है 10 साल आपने हमारा जंडा उठाया 10 साल आपने लाठी खाई अब आपका समय आने वाला है आपको एक कदम पीछे नहीं अटना है जो कॉंग्रेस पार्टी के और तेलंगाने की सचाई है आप तेलंगाना की जंता को युवाओ को माताओ को भेनों को बताओ ये विश्यों ये मिज़ों के तेलंगाना नो कॉंग्रेस धल्लू लखी युवकू लखी आप बताओ कि तेलंगाना को आपके चीफ मिनिस्टर ने लुटा है और आप बताओ कि कॉंग्रेस पार्टी जो तेलंगाना का सपना था उसे पूरा करना चाहती है और पूरा करेगी आप सब यहां आए शाम का समय हैं दूर दूर से आए हैं इसके लिए दिल से आपको बहुत बहुत धन्यवाद और भूलिये मत ये तीनों पार्टियां जो है BJP, BRS और MIM ये एक साथ मिलके लड़ती है ये एक दूसरे की मदद करते हैं हमारी विचारदारा की लड़ाई है तेलंगाना के सपने की लड़ाई है इसको हम पूरा करके ही छोड़ेंगे धन्यवाद जय है जय है राहूल गंदिगर ना कतो राहूल गंदिगर ना कतो